हेलो, मैं इस वीडियो में 45 डिगरी का एंगल बना कर दिखाने जा रहा हूँ 45 डिगरी का एंगल बनाने के लिए सबसे पहले 90 डिगरी का एक एंगल बनाना होगा 60 डिगरी के बीच एंगल बाइसे हो जाएगा और इसे 60 डिगरी के बीच एंगल बाइसे हो जाएगा और यह 90 डिगरी का एंगल बन गया है इसको जोइन कर देना है यह 90 डिगरी का एंगल है इस दोनों के बीच में अब इस एंगल को बाइसेक्ट करना है बाइसेक्ट करने के लिए कंपस को ठवबरा कर सकते है अब इस दोनों पॉइंट को यह इस पॉइंट को और इस पॉइंट को जोइन करेंगे और लाइन डोग कर देंगे यह देखिए 45 डिगरी के एंगल बन गया है यहां पैरो लगा दीजिए इस लाइन में भी और यहां पर 45 डिगरी लिख देना है थैंक यू यहां प्लेवरी जहां प्लेवरी